यह सबजी खाने में जितना टेस्टी और चटपटा है उससे कहीं ज्यादा पॉस्टिक भी है तो फ्रेंट्स आज में लेकर आई हूँ फूल गोभी की बहुत ही टेस्टी और चटपटी सबजी बिल्कुल यूनिक तरह से बना हुआ यह सबजी खाने में गजब का टेस्टी और चटपटा है बीना किसी जंजट के आप इसे 10-15 मिनिट में बना कर रेडी कर सकते हैं और खाने में बिल्कुल साफ्ट और बहुत ही टेस्टी है अगर आप एक बार इस तरह से सब्जी बना कर खा लिए तो फिर बार बार इसी तरह से बना कर खाएंगे तो चलिए बनान के लिए सबसे पहले गोवी लेंगे इसके डंठल निकाल कर अलग कर लेंगे और इसके छोटे-छोटे पीस कर लेते हैं अब यहां पर मैंने इसके एक फूल अलग कर लिये हैं और चोटा-चोटा काट लिया है तो अब इसे हम थोड़ा और चोटा-चोटा कर लेंगे तो अ आपको ग्रेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब यहां पर सारे गोवी को मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीस में काट लिया है और इसे काटने के बाद दो तीन बार अच्छे से धोकर साप कर लिया है तो अब हम लेंगे एक मिक्सर जार और इसमें हम सारे गोवी डाल कर लिया है तो अब इसे बंद करेंगे और बेना पानी डाले है इसे ग्रैंट कर लेंगे गोवी में इतना पानी राता है अकि आसानी चानी सों जाएगा ऐस भीलकुल नागे और आनो यहां आपर सारे गोवी ब्लंग को मैंने विल्कुल डरड़ा पीस लिया बंद करेंगे और से पीस कर इसका अब हमारा मसाला भी पिसके रेडी हो गया है, तो अब इसे इसी तरह से रख देते हैं, अब लेंगे ग्रेट किये हुए गोभी, और इसमें वन फोर चमच से भी कम हल्दी पाउडर डालेंगे, वन फोर चमच लाल मेच पाउडर डालेंगे, मिर्च आप कम जादा कर लें, ए इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, इसी में मैंने एक चमच पीसा हुए मसाला डाल दिया था, जो मैंने लासन फ्याज अधर टमाटर पीस कर रखा था, जो रिकार्डिंग में नहीं आपाया है, आप इसमें जरूर डाल दीजिएगा, तो इसे पकवड़े बहुत चरपट खाल से बनेंगे, थोड़ा सा वारी कट अधरा धनिये दालेंगे और मिक्स कर लेंगे, अब इसमें डालेंगे री बड़े चमच जए बेसन इससे इसकी बैंडिंग अच्छे से हो जाएगी, इसमें बस उतना ही बैंडिंग अच्छे से हो जाएगी, इसमें बस उतना ही बैंडिंग अच्छे से हो जाएगी, अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, इसमें हमें पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ही अच्छे से म तो इसमें हम एक टेबल स्पुन बेशन और डाल देते हैं और इसी के साथ इसे भी मिख कर लेते हैं यानि इसमें मैंने टोटल 4 टेबल स्पुन बेशन यूज किया है अभी हमारा बिल्कुल सूखा बैटर बनके रेडि हो गया है इस तरह का यह देखिये अब इसी में हम एक चुटकी बेकिंग सोडा डालेंगे यानि खाने वाला मीठा सोडा अब इसी में एक चमज पानी डालकर इसे एक्टिवेट कर लेंगे और इसे इसी के साथ मिक्स कर लेते हैं इसे जो हम पकवड़े बनाएंगे वह ग्रेवी में डालने के बाद अच्छे से सौप्ट हो जाए तो ये अंदर तक अच्छे से सीख जाएगा और ग्रेवी में डालने के बाद विल्कुछ सौप्ट हो जाएगा और ये देखिए अब ये हमारा टिक्की बनके रेडी हो गया है तो इसे हम रख देते हैं और इसी तरह से और भी टिक्की बनाकर रेडी कर लेते हैं थोड़ा पर मैंने ऑईल पहले से गरम होने के लिए रख दिया है और तेल अच्छे से गरम हो गया है इसे हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करना है तो अब इसमें एक टिक्की डाल देते हैं जितना एक बार में आ जाएगा उतना इसमें हम डाल देंगे और इसे इसी तरह दो मिनट दाल देती हूं जिससे ही कठे सारे टिकी फ्राइब हो जाए और यह देखिए अब यह हो गया है और अच्छे से फूल गया है क्योंकि इसमें मैंने बेकिंग सोडर डाला है तो जो बड़े हो गये हैं उसे हम एक एक करके निकाल लेते हैं और जो कच्छे हैं इसे भी हम उल कुछ फ़ड़े मशाले लिये हैं बड़ दाल देता एक बड़ी द डाल देक दाल की जाने और इसमें बड़े कढल राले निकल आए अब इसे चला तक मिनट टक कर लेते हैं जिससे प्यास का कच्चा पर निकल जाए। तो तीन मिनिट कूख कर लेते हैं, जिसे मसाल है अच्छे से पग गया है। गैसे कोyba मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। अब यहां पर इसे मैंने ठखकने 2-3 मिनिट कूख कर लिया है। तो अब इसे खोल कर चेक कर लेते हैं। और ये देखिए, अब मसाला अच्छे से पक गिया है, और ये अच्छे से तेल भी छोड दिया है, और मसाला की खुस्पु भी बहुत अच्य आ रही है, तो अभ इसी ठेज़ पर इसमें हम डालेंगे, पानी에요, तो इसमें हम D कसूरी मेथी लिया है इसे हाथ में लेंगे और थोड़ा सा क्रस करके इसमें डालेंगे इसे इसका टेस्ट और खुस्वू दो नहीं बहुत अच्छा हैगा अब जाएगा इसमें टेस्टे कार्डिंग नमक तो हाफ टीस्पूर इसमें हम नमक डाल देते हैं नमक आप अपने मैंने बनाका रखा था और यह देखिए यह कितनो सॉफ्ट बना थे अभी से इतनो सॉफ्ट होए तो गिरेबी में डालने डाल दिये हैं, तो अब इसे अच्छे से चला देते हैं, और इसे इसी तरह से ढखकर 2 मिनट और कुक कर लेते हैं, जिसे बड़ा थोड़ा सा सौप्ट हो जाए, इसे बहुत ज्यादा देज तक कुक मत करियेगा, तो बसे 1-2 मिनट तक ही कुक करना है, अब इसे मैने 2 मिनट और कुक कर लिया है तो अब इसे चेक कर लेते हैं तो इसे चला देंगे और यह देखिए अब बड़े अच्छे से सौफ्ट हो गए है तो अब इसमें जाएगा आधा बावल बारी कटा हुआ हरा धनिया और इसे थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं अब सब्जी हमारा बनके बिल् चपाती राइस किसी के भी साथ खाए यह बहुत ही टेस्टी लगेगा अब मैं आपको एक कट करके दिखाती हूं और यह देखिए यह कितना सौफ्ट बना है और खाने में गजब कर टेस्टी भी है आप इसे एक बार जरूर बना करें आप इसे बनाकर खाए और कमेंट करक के लिए थैंक्यू